नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूटूब चैनल में जिहां आई आज हम सभी जानते हैं दूध में छुहारा डाल करके खाने के फायदों के बारे में इससे 15 रोग जड़ से खत्म हो जाते हैं खजूर आपने जरूर खाया होगा अब आप सोच रहे हों से शरीर को फायदे मिलते हैं उतना ही छुहारे खाने से फायदा मिलता है वहीं जब छुहारे को दूध में मिला करके खाया जाता है तो लाब दुगना बढ़ जाता है आज हम लोग जानेंगे कि दूध में छुहारे उबाल करके खाने से कौन से रोग जड़ से खत्म हो ज जाता है छोहारा को आपने मजे के साथ तो खुब खाया होगा पर क्या आपको पता है कि छोहारा आपके लिए कितना लापकारी है जी हाँ जिस तरह से अंगूर को सुखा करके खिश्मिश प्राप्त होता है उसी तरह से खजूर को सुखाने पर हम छोहारा प्राप्त करते हैं ये खाने में मीठा और बेहद ही स्वादिष्ट होता है कई सारे माइनों में छुहारा और शधी की तरह कारे करता है लगातार साथ दिन तक छुहारा खाने से आपको इसके फायदे महसूस होने लगेंगे आपका शरीर एक अलग ही उर्जा का अनुभाव करेगा छुहारे के अलग-अलग इस्तेमाल से आपको कई तरह के फायदे मिलते हैं जो आज मैं आप सभी को इस वाई सोवर के माध्यम से बताने जा रहा हूँ जिहां दूध में छुहारे उबाल करके खाने के फायदे सबसे पहले जानते हैं ये दात और हड्यों को मजबूत करता है दूध औ अगर आपकी आवाज में भार्यपन या आवाज साफ नहीं निकलते हैं तो दूध में छुहारे उबाल करके उस दूध को ठंड़ा करके पीएं दूध को पीने के बाद एक घंटे तक पानी नहीं पीना है आपको इस से आवाज साफ होती है लकवा में फायदा करता है ये लखवा के रोग्यों को रोजाना दूद में छोहरे उबाल करके सुबह और शाम दूदो चमच सेवन कराना चाहिए इससे उन्हें फायदा मिलता है ताकत बढ़ाती है यह जिहां अगर आप दूबले पतले या कमजोर शरीर वाले हैं तो रोजाना इस मिश्रन का सेवन जरू दिलाता है रोजाना सुबह शाम तीन चुहारे दूद में उबाल करके खाने से बवासीर की समस्या से आराम मिलता है कबज से भी चुटकारा दिलाता है चुहारे का इस्तेमाल कबज से संबंधित बिमारियों के इलाज में भी किया जाता है चुहारे का इस्तेमाल कबज में रहत देता है सुबह साम दो चुहारे चबा करके खाएं और फिर गुनगुना पानी पी लें ऐसा करने से कबज दूर होता है कमजोरी दूर करने के लिए आप चुहारे का प्रयोग कर सकते हैं अगर आपके शरीर में कमजोरी हो गई है तो उससे भी चुहारा आपको छुटका कर पीना है इसका लगातार सेवन करने से कमजोरी दूर हो जाती है पेशाब से संबंधित समस्याओं में भी ये बेहद ही गुनकारी सिध्ध होता है जिन लोगों को पेशाब की समस्या होती है उनके लिए चुहारा बेहद फायदेमन साबित होता है आपको दो चुहारे ऐस को मजबूत बनाता है और ये शारीरिक दुरबलता को कम करके वजन को बढ़ाता है जो लोग तंदरूस्त और मोटा होना चाहते हैं उनके लिए चुहारा बेहद फायदेमन्द हो सकता है आपको अपने खान-पान में चार चुहारों को शामिल करना होगा इससे आपके करके खाना है इसको लगातार खाने से शारीरिक दुरबलता दूर होती है और शरीर को मजबूती मिलती है दमा रोग में भी ये बहत गुनकारी है सुबह शाम चुहारा खाने से दमा रोग से निजात पाई जा सकती है घाव अगर किसी को हो गया है जिहां अगर शरीर पर कह भी घाव हो गया है तो छुहारे की गुठली को घिस कर इस पर लगाईए घाव भर जाएगा। दाल करके उससे दिन में 8-10 बार चूसिए इससे शुगर के रोगी को बहुत जादा लाब मिलता है। शुगर के लोगों को अगर मीठा खाने की इक्षा करें तो ये सबसे अच्छा उपाय है कि आप छुहारा खाईए। जिहां दोस्तों छुहारा बहुत ही गुणकारी और इसके प्रयोग से आप बहुत सारी बिमारियों से बच सकते हैं तो ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक नई जानकारी के साथ तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों